तो फ्रेंड्स आज हमारे पास एक Realme का फ़ोन है C55 और फ्रेंड्स इसमें प्रॉब्लम क्या है तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ। देखो जैसे कि मैंने चार्जिंग पे लगा रखा है बट यहाँ पे कोई भी चार्जिंग नहीं लेगा। तो यहाँ पे जैसे मैं आपको दिखा दूँ, ये देखो मैं इसे रिमूव करता हूँ, अब चार्जिंग प्लग करूँगा और आप देखना इसके बैटरी का कनेक्टर निकला हुआ है, मैं लगा देता हूँ। और आप देखो यहाँ पे कि ये जो चार्जिंग एम्पियर है कितना कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे 1.1 भी ले लिया है बट यहाँ पे बहुत सी बार क्या है, अब आप देखो ये जाएगा 1.1 भी 2 एम्पियर भी ले लेगा बट यहाँ पे क्या करेगा ये ड्रेन कर देगा सारा। यहाँ पे आप देखो 0.5 एम्पियर। अब इसे अगर मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको और ऑन करता हूँ फ़ोन तो चार्जिंग शो नहीं करेगा। बस यहाँ पे क्या है अभी ऑन हो रहा है फ़ोन, तो अभी आप देखो एम्पियर किस तरह से कम ज़्यादा कम ज़्यादा कम ज़्यादा हो रहा है। अभी फ़ोन ऑन ही हो रहा है। और देखो यहाँ पे चार्जिंग दिखा दूँ मैं आपको कि इसमें चार्जिंग शो कर रहा है नहीं कर रहा है। एम्पियर पे ध्यान दो आप ज़रा, एम्पियर कैसे कर रहा है, 0.2 मिली एम्पियर आ गया। और यहाँ पे गाइस ये धीरे धीरे बिल्कुल मतलब लेना छोड़ देगा चार्जिंग। तो ये प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व करेंगे हम, ये चीज़ देखने वाले हैं और किस तरह से सॉल्व होगी एंड क्या काम करके इसमें ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अब आप देखो कि इसमें वहाँ पे एम्पियर ले रहा है बट इसमें क्या है चार्जिंग शो नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देखो चार्जिंग पर कोई भी आइकन नहीं है बट यहाँ पे क्या है चार्जिंग एम्पियर 0.2 ले रहा है। तो गाइस इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें स्टेप बाय स्टेप चेक करना है कि किस तरह से हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगी। तो गाइस जैसे कि मैंने यहाँ पे इसका वोल्टेज चेक किया, आप देखें ये हमारा मेन फ्लैक्स है और यहाँ पे हमारी जो सप्लाई है 5 एम्पियर प्रॉपर बन रही है। तो इसका मतलब ये यहाँ तक तो हमारी सप्लाई ओके है बट बैटरी कनेक्टर पे हमें 0 पॉइंट कुछ एम्प करंट दिख रहा है, ठीक है, 0.3। तो यहाँ पे कोई भी करंट नहीं आ रहा है, तो हम चेक करेंगे वो करंट क्यों नहीं आ रहा है, हमारी आईसी से प्रॉब्लम है। और यहाँ पे आप देखो कि इसमें जो हमारी VQ IC लगती थी वही उसी तरह से आईसी है बट यहाँ पे काफ़ी चीज़ें चेंज कर दी गई हैं इस मॉडल में। यहाँ पे देखो आप मोस्फेट वगैरह ये लगे हुए हैं, तो ये सारी चीज़ मुझे चेक करनी पड़ेगी एंड किस चीज़ में प्रॉब्लम है ये चीज़ भी चेक करनी पड़ेगी। तो गाइस स्टेप बाय स्टेप देखता हूँ मैं क्या प्रॉब्लम है, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ये प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व हुई है। गाइस ये प्रॉब्लम कहीं से भी हो सकती है, तो एक बार हम इसका देखेंगे इसमें प्रोटेक्शन आईसी वगैरह लगी हुई है नहीं, तो इसमें यहाँ कहीं भी प्रोटेक्शन आईसी मुझे नहीं लग रही है बट इसकी प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे ना मोस्फेट लगा दिए गए हैं।
तो बस यही हमें एक बार चेक करने पड़ेंगे। तो गाइस चेक करने के बाद मैं तो फ्रेंड्स आप एम्पियर देख सकते हैं यहाँ पे कितना ले रहा है, आप कंज्यूम कितना कर रहा है। और यहाँ पे आप देखो चार्जिंग, ठीक है, चार्जिंग भी शो होने लगी है। तो गाइस इसमें जो प्रॉब्लम थी वो मैं आपको बताऊँ, चार्जिंग एम्पियर हमारा करेक्ट हो चुका है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या थी मैं आपको दिखा दूँ, बोर्ड निकाल देता हूँ एक बार मैं बाहर। तो गाइस इसमें मैंने सारे ट्रैक वगैरह चेक किए, कोई भी ट्रैक हमारा मिसिंग वगैरह था नहीं, बट इसमें थोड़ा सा कुछ मॉइस्चर वगैरह की वजह से भी हो सकता है, बट इसमें ऐसा कुछ था नहीं। बहुत सी बार हम फ़ोन नमी वाली जगह में रख देते हैं तो इस वजह से मॉइस्चर वगैरह आ जाता है। तो गाइस ये जो सील्ड है, मैंने इस सील्ड को निकाला है। अब इस सील्ड को निकाल के हल्का पेस्ट रख के इसे सिर्फ हॉट किया है हल्का, तो इस पर पेस्ट लगा के मतलब थोड़ा हीट किया है। हीट करने के बाद जो हमारी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है गाइस। और इसमें सारे ट्रैक वगैरह आप वोल्टेज वगैरह चेक कर लें, जितने भी कैपेसिटर लगे हैं ये चेक कर लें। अगर कोई शॉर्ट है तो आप शॉर्टिंग हटा दें, उसके बाद चेक करें। बट यहाँ पे मुझे कोई शॉर्टिंग वगैरह नहीं मिली है और हमारी प्रॉब्लम है जो इसी तरह से सॉल्व हो चुकी है। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।